अस्सलाम जी। आज हम आए थे 1965 की जंग में इस्तेमाल होने वाला जंगी एयरपोर्ट देखने, लेकिन अब तो उसकी बाकियात भी ख़त्म हो चुकी हैं। नीचे ज़रा फर्श दिखाएं राशिद साहब। यहाँ पे दो शेड थे जिनमें हमारे शाहीन पाकिस्तान एयरफोर्स के जहाज़ खड़े होते थे। 1965 की जंग में ये आर्जी तौर पे बनाया गया था। तकरीबन डेढ़ दो किलोमीटर हम आए हैं। ये सामने जो आपको झाड़ियाँ दरख्त नज़र आ रहे हैं, ऐसा ही बड़ा शानदार मजबूत किस्म का फ़र्श है तकरीबन वहाँ तक। ये सामने जो शेड हैं उनकी बाकियात हैं। यहाँ पे दो बड़े बड़े शेड थे जिनमें पाकिस्तानी हवाबाज जंगी त्यारे यहाँ पे खड़े होते थे। 1965 की जंग में इस एयरबेस का बड़ा अहम किरदार था। जदीद दौर है जी, अब तो पाकिस्तान एयर फोर्सेस बहुत सारे वसाइल को इस्तेमाल कर रही है, ख़ास करके जो सड़कें हैं, मोटरवेज़ हैं, या ऐसी पट्टियाँ इन्होंने बनाई हुई हैं खुफिया, वहाँ पे अपने त्यारे बड़े आराम से उतार भी लेते हैं, चढ़ा भी लेते हैं। दुनिया की मानी हुई एयरफोर्स जिसके पायलट की महारत का लोहा तो दुश्मन भी मानते हैं। ये हैं जी वो बाकियात जो अब भी हैं उस एयरपोर्ट की। और सामने जो दरख्त आपको नज़र आ रहे हैं सफ़ेदे के, इससे भी परे तक ये ऐसी कंक्रीट का फ़र्श है। यहीं पे रनवे था, यहीं पे सब कुछ था। अल्लाह ताला पाकिस्तान पे करम करे और अल्लाह ताला पाकिस्तान एयर फोर्सेस और सिक्योरिटी फोर्सेस को अपने मुल्क की हिफाजत करने की तौफीक दे और हर मैदान में कामयाब करे। हो सकता है आपके लिए वीडियो नॉर्मल हो, लेकिन वो लोग जो मुहिब्ब वतन हैं उनकी जज्बाती वाबस्तगी इन चीज़ों से। गो कि ये अब मतरूक हो चुका है, ख़त्म हो चुका है, लेकिन कभी ये पाकिस्तान एयरफोर्स का मस्कन रहा है, ख़ासकर 1965 की जंग में। शाद रहें जी, आबाद रहें, अल्लाह आपको खुश रखे। खुदा हाफ़िज़।